Hello friends, welcome to WsCube Tech. आज हम देखने वाले हैं कि कंटेंट की Readability को कैसे इंप्रूव करना है, क्योंकि कंटेंट की Readability के बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है। Readability को इंप्रूव करके आप यूज़र का एक्सपीरियंस जो है, जो रीडर्स पढ़ रहे हैं उनकी जो कंटेंट को कंज्यूम करने का जो टाइम है और ईज़ है उसको बहुत अच्छे से इंप्रूव कर सकते हैं। और क्या क्या बेनिफिट्स है उसके साथ हम सारा कुछ देखेंगे और लास्ट में हम ये भी देखेंगे प्रैक्टिकल करके कि एक कंटेंट लिखा हुआ है उसको कैसे Readability इंप्रूव करके बिफोर और आफ्टर वाला सीन भी हम देखने वाले हैं इसमें प्रैक्टिकल करके। तो हम स्टार्ट करते हैं कि कंटेंट की Readability अच्छी क्यों करनी होती है, आपको इंप्रूव क्यों करनी चाहिए। तो Readability अगर अच्छी होती है आपके कंटेंट के, समझ लो आपने तीन हज़ार वर्ड का भी कोई Article लिखा है लेकिन उसकी Readability अच्छी नहीं है, तो यूज़र जो आपकी उस वेब पेज पे या Blog पोस्ट पे आएगा वो कंटेंट को बोरिंग सा लगेगा उसको और वो पढ़ेगा नहीं लास्ट तक। और अगर उसकी Readability आपने इंप्रूव कर दी, चाहे फिर आपने लेंथी कंटेंट ई बुक भी लिखी हो या फिर थाउजेंड से थ्री थाउजेंड वर्ड का Article भी लिखा हो, तो उसके लिए ईजी बन जाएगा कंटेंट को कंज्यूम करना। तो कौन कौन से बेनिफिट्स हैं वो हम देखते हैं वन बाय वन कि कंटेंट क्लियर हो जाता है उनके लिए और ईजी टू अंडरस्टैंड, ईजिली वो पढ़ पाते हैं और जो भी पॉइंट्स उनको ढूंढ रहे होते हैं स्कैन करने के लिए ईजी हो जाता है। हेडिंग सब हेडिंग यूज़ कर ली तो जल्दी पता कर पाते हैं कि इस सेंटेंस में या फिर इस पैराग्राफ में क्या है, और एक्चुअली कंटेंट को रीड कर पाते हैं ऑडियंस जो है आपकी। अगर पूरा थ्री थाउजेंड वर्ड का एक ही विदाउट कोई वहाँ पे सब हेडिंग्स, इमेजेस या गिफ्ट्स यूज़ करें तो कंटेंट बहुत लेंथी होगा और स्कैन करने के लिए ईजी नहीं रहता ऑडियंस के लिए। SEO बेनिफिट्स अगर देखते हैं अपन, तो जो ऑडियंस आ रही है उस वेब पेज पे तो लॉन्गर ड्यूरेशन के लिए रुकती है, तो आपको वहाँ पे बेनिफिट मिलता है। बाउंस रेट आपकी डिक्रीज हो जाती है, कहीं और भी क्लिक करेंगे वो तो आपकी बाउंस रेट वहाँ पे डिक्रीज होगी और आपको SEO में अच्छी रैंकिंग इंप्रूव हो जाएगी आपकी। और कंटेंट से इंटरेक्ट कर पाएंगे वो। अगर उनको कोई आपने बीच में कोई दूसरा सर्विस का या फिर कोई दूसरे Article का लिंक भी दिया है तो वहाँ पे क्लिक्स आने के चांसेस बढ़ सकते हैं यहाँ पे। तो कैसे करने हैं, कुछ हम इंपॉर्टेंट टिप्स है वो देखते हैं, उसके बाद हम ट्यूटोरियल करते हैं उसके ऊपर। तो फर्स्ट है कि आपको ईजी और फैमिलियर वर्ड्स यूज़ करने हैं आपको Readability को इंप्रूव करने के लिए। ईजी और फैमिलियर वर्ड्स का मतलब है कि आपकी ऑडियंस जो है पहले से कुछ वर्ड्स को जानती है, उन वर्ड्स को आपको यूज़ करना है अपने कंटेंट में। चाहे Blog पोस्ट लिख रहे हो, चाहे कॉपी राइटिंग कर रहे हो, या फिर वेब कंटेंट लिख रहे हो, लैंडिंग पेज कर रहे हो, कुछ भी कर रहे हो आप, उस टाइम वर्ड्स आपको फैमिलियर, जिस ऑडियंस जिसके साथ फैमिलियर है वो यूज़ करने हैं। तो एग्जाम्पल देखते हैं, जैसे कि एलिवेशन और हाइट दोनों का मीनिंग सेम है, लेकिन हाइट जो है वर्ड वो हर कोई जानता है, एलिवेशन को हर कोई नहीं जानता। जैसे इंडिकेट एंड शो, शो को सब फैमिलियर है रेदर देन इंडिकेट्स के। देन इनएफेक्चुअल एंड यूजलेस, तो यूजलेस वर्ड को जानता है, इनएफेक्चुअल काफ़ी लोगों ने नहीं सुना होता है। Initiate and begin, then demonstrate and show, तो कुछ ऐसे वर्ड्स आपको यूज़ करने हैं जिससे ऑडियंस जानती है और उनका ईजिली उसको अंडरस्टैंड कर पाए। दूसरा, सेंटेंसेज और पैराग्राफ को आपको शॉर्ट रखना है। सेंटेंसेस की लेंथ आपको ट्राई करना है कि टेन टू ट्वेंटी वर्ड्स हो मैक्स। ट्वेंटी वर्ड्स से ऊपर कुछ एक दो सेंटेंस चले जाता है तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि आपको फ्लो भी बनाना होता है, राइटिंग का फ्लो भी बनाना होता है। लेकिन मोस्टली सेंटेंस आपको ट्राई करना है टेन टू ट्वेंटी वर्ड्स हो, छोटे छोटे सेंटेंसेस हो। और पैराग्राफ्स की लेंथ आपको रखना है टू टू फोर पैराग्राफ्स। इसमें भी यही एक्सेप्शन है कि कुछ पैराग्राफ्स अगर आपको राइटिंग फ्लो अगर बना रखने के लिए समझ लीजिए सिक्स टू सेवन सेंटेंस भी हो जाते हैं तो ठीक है, लेकिन मोस्टली आपको जो फोकस रखना है कि शॉर्ट रखना है आपको।
तो कुछ एग्जाम्पल दिखाता हूँ आपको मैं कि कुछ जो अच्छे ब्लॉगर्स हैं वो कैसे वो अपना राइटअप में Readability को इंप्रूव करते हैं। जैसे नील पटेल का आपने Blog काफ़ी बार देखा होगा, तो इस पर बहुत अच्छा ट्रैफिक आता है Website पे और ऑडियंस जो होती है एक्चुअली कंटेंट को रीड करती है। तो इसकी Readability का अगर देखा जाए तो जैसे कि फर्स्ट पैराग्राफ से हम देख लेते हैं कि first sentence then second sentence, first paragraph में सिर्फ दो सेंटेंस है और सेकेंड पैराग्राफ में भी सिर्फ दो सेंटेंसेज है। अभी इस पैराग्राफ की बात करें तो ये सेंटेंस सिर्फ फाइव वर्ड्स का है और सेक-, फिर बाद में सेकेंड जो सेंटेंस है वो टेन टू ट्वेंटी वर्ड्स के बीच में है। तो हर पैराग्राफ में आप देखोगे कि टेन टू ट्वेंटी वर्ड्स के सेंटेंसेज है, प्लस जो पैराग्राफ्स हैं वो काफ़ी शॉर्ट हैं, टू टू थ्री सेंटेंसेस को यूज़ किया जा रहा है इसमें। तो सब में देखेंगे आप, चाहे दो तीन लाइन के अलावा कोई भी आपको लंबा पैराग्राफ दिखेगा नहीं इसमें। फिर सेकंड हम देखते हैं एक और रेफरेंस को, कॉपी ब्लॉगर की Website है जो कि कंटेंट, कॉपी राइटिंग, मार्केटिंग से रिलेटेड काफ़ी कुछ कंटेंट है इनके ऊपर। तो इनका देखते हैं कि ये कैसे कवर करते हैं। जैसे फर्स्ट लाइन को देखें तो एक ही लाइन यूज़ करिए इन पूरे पैराग्राफ में। सेकंड पैराग्राफ को देखते हैं, one line and then two lines, one line and then this is second line. दो लाइन का सेंटेंस पैराग्राफ है पूरा और सेंटेंस की लेंथ टेन टू ट्वेंटी के बीच में है। यहाँ पर जैसे बीच बीच में कुछ छोटे छोटे पैराग्राफ्स भी रखे हैं जिसमें सिर्फ छः सिक्स टू सेवन वर्ड्स हैं। तो इस तरह से आपको भी करना है। जैसे जो भी पैराग्राफ्स देखेंगे सब स्मॉल है यहाँ पर, जिनकी लेंथ सिर्फ दो या तीन सेंटेंस की है। तो अब जिसको ऑडियंस है उसको रीड कर रहा है उसके लिए बहुत ईजी है इस कंटेंट को पढ़ना। Then third point, break up the content, मतलब आपका जो कंटेंट है उसको स्ट्रक्चर करना है प्रॉपरली। वो कैसे कैसे कर सकते हैं कि आपको हेडिंग्स यूज़ करनी है, सेकंड सब हेडिंग्स यूज़ करनी है, बुलेट पॉइंट्स यूज़ करना है और नंबर्स यूज़ करना है। अभी वो वाला एग्जाम्पल ही देखते हैं वापस, जैसे कि मैंने ओपन किया हुआ है। तो इन्होंने यहाँ पर फर्स्ट इंट्रोडक्शन के बाद यहाँ पे हेडिंग यूज़ कर ली, यहाँ पर ही फिर से हेडिंग बना दी, बुलेट पॉइंट्स को यहाँ पे यूज़ कर लिया, फिर हेडिंग आ गई, देन वापस बुलेट पॉइंट्स आ गए, हेडिंग, स्मॉल पैराग्राफ्स, ये कुछ हेडिंग्स आ गई और फिर से हेडिंग्स, सब हेडिंग्स प्रॉपर यूज़ करके जैसे यहाँ पे और अच्छे से इंप्रूव करने के लिए बुलेट पॉइंट्स को मल्टीपल टाइम्स यूज़ किया गया है। तो इस तरह से आपको कंटेंट को थोड़ा प्रॉपर स्ट्रक्चर करना है, इससे भी आपकी Readability कंटेंट की अच्छे से इंप्रूव हो जाती है। Then fourth point, important point है कि आपकी ऑडियंस को आपको माइंड में रखना है। कंटेंट की Readability इंप्रूव करते टाइम ये, ये पॉइंट बहुत ज़्यादा मैटर करता है, क्योंकि आपने स्ट्रक्चर भी कर दिया कंटेंट, लेकिन जो वर्ड्स यूज़ कर रहे हैं सेंटेंसेज में जो आप में कुछ कैची वर्ड्स यूज़ कर नहीं पा रहे या फिर ऐसे वर्ड्स यूज़ कर रहे हैं जो कि ऑडियंस समझ, समझ नहीं पा रही है, तो उस टाइम स्ट्रक्चर भी प्रॉपर कर लिया होगा, लेकिन अगर वो नहीं समझ पा रही तो आप ऑडियंस को अच्छे से इंगेज नहीं कर पाएंगे। तो उस टाइम क्या करना चाहिए कि आपको उनकी लेवल ऑफ अंडरस्टैंडिंग को समझना चाहिए कि आपकी जो ऑडियंस आ रही है उनका अंडरस्टैंडिंग का लेवल कितना है। अगर बिजनेसेस के लिए लिख रहे हैं तो आपको अलग टोन और पिच यूज़ करेंगे तो उस टाइम वर्ड्स जो होंगे वो अलग यूज़ होंगे, फॉर्मल वर्ड्स यूज़ होंगे। तो उस टाइम ये भी आपको ध्यान रखना है कि आपकी ऑडियंस कौन है, उनके लेवल ऑफ अंडरस्टैंडिंग क्या है, और दूसरा कौन कौन के वर्ड्स को पहले से उस टॉपिक या फिर जो भी आपका वेब पेज का मोटिव है उससे रिलेटेड कौन कौन से वर्ड्स को वो जानते हैं। तो इस टाइप से आपको ऑडियंस को माइंड में रखते हुए कंटेंट को फ्रेम करना है। Then fifth point, visual elements use करना है। विजुअल एलिमेंट्स में क्या क्या कवर हो जाती है, एक तो इमेजेस हो जाती है, जिप फाइल्स हो जाती है, वीडियोज़ और देन स्क्रीनशॉट्स वगैरह। तो इमेजेस यूज़ करेंगे तो क्या होता है कि जो कंटेंट लेंथी भी है तो उसमें उससे कोई जैसे हेडिंग या सब हेडिंग यूज़ की है उससे रिलेवेंट आपने इमेज यूज़ कर ली वहाँ पर, या फिर कोई डेटा दिखाया तो उससे रिलेटेड आपने ग्राफ यूज़ कर लिया, तो उससे क्या होगा कि वो जल्दी इंटरेक्ट कर पाएंगे उस कंटेंट को, समझ पाएंगे ईजिली। जैसे इसमें देखेंगे, जैसे एग्जांपल देखते हैं, जैसे नील पटेल वाला Blog वापस ओपन करते हैं, तो जैसे ना फीचर्ड इमेज जो आ गई वो शो कर दी। देन यहाँ पे यूट्यूब का वीडियो उन्होंने बना रखा था कि नंबर वन पे रैंकिंग गूगल पे कैसे लेके आएगा, तो ऑडियंस को अगर वो भी देखना है तो वो भी यहाँ पे इंटरेक्ट कर सकता है। और यहाँ पर बीच में इन्होंने और विजुअल, फिर यहाँ पे ग्राफ यूज़ कर लिया, कोई उनको पॉइंट डिस्कस कर रहे थे उसको प्रैक्टिकली शो करना था तो यहाँ पर ग्राफ लगा दिया, स्क्रीनशॉट्स लगा दिए, तो प्रॉपर इन्होंने उस पर काम किया है। तो ये चीज़ आपको भी करनी है, आपको रिलेवेंट इमेजेस यूज़ करनी है, ग्राफ्स होते हैं, स्टेट्स डेटा यूज़ कर रिसर्च करके, तो वहाँ से स्क्रीनशॉट लेके यूज़ करिए, जिप फाइल्स यूज़ कर सकते हैं और वीडियोस यूट्यूब के बना रखे उसको लिंक राइट पेस्ट करके वहाँ पर यूज़ कर सकते हैं आप डायरेक्टली। देन आपको ट्रांजिशन वर्ड्स यूज़ करने हैं। ट्रांजिशन वर्ड्स क्या होता है, अपन एग्जांपल देखते हैं। ट्रांजिशन वर्ड से एक्चुअली क्या होता है कि कंटेंट का जो फ्लो है वो अच्छा हो जाता है। जैसे कि आपने स्पेशली वर्ड यूज़ कर लिया, moreover, along with, furthermore, whereas, above all, on the other hand, तो ऐसे कुछ वर्ड्स हैं, इनको ट्रांजिशन वर्ड्स बोलते हैं, जो क्या करते हैं कि एक सेंटेंस को दूसरे सेंटेंस से अच्छे से जोड़ पाते हैं और जो राइटिंग का जो ओवरऑल फ्लो बनता है वो अच्छा बन जाता है। इसे गूगल पे आप सर्च कर सकते हैं कि कौन कौन से ट्रांजिशन वर्ड्स होते हैं और उनकी एक बार प्रॉपर देख सकते हैं कि आपके सेंटेंस में या फिर आपके कंटेंट में किस तरह से वो वर्ड्स, कौन से राइट वर्ड्स आपके सेंटेंस में बैठ सकते हैं, राइट। तो आपको काफ़ी सारे ऐसे वर्ड्स यूज़ करने चाहिए आपके पूरे कंटेंट में। देन सेवन टिप, कुछ टूल्स आप यूज़ कर सकते हैं अपनी राइट Readability को इंप्रूव करने के लिए और राइटिंग को भी थोड़ा सा इंप्रूव करने के लिए। फर्स्ट है जो ग्रामरली। ग्रामरली टूल टूल में क्या होता है कि आपको कुछ प्रूफ प्रूफ रीडिंग का जो काम है वो भी ईजिली हो जाता है, एडिटिंग का काम भी ईजिली हो जाता है और एडिटिंग और प्रूफ रीडिंग का डायरेक्ट इंपैक्ट है आपके Readability पे। समझ लीजिए ग्रामर ग्रामेटिकल मिस्टेक्स हैं आपके उसमें, तो जो ऑडियंस रीड कर रहा है उस सेंटेंस को या पैराग्राफ्स को, तो वहाँ पे उसके लिए थोड़ा डिफिकल्ट हो जाता है रीड करना। तो ये चीज़ आपको वहाँ पे आइडिया मिल जाएगा। और हेमिंगवे में भी यही होता है कि सेंटेंसेस वगैरह अगर लॉन्ग है तो आपको हाईलाइट करके दिखा देता है कि आपका सेंटेंस ट्वेंटी वर्ड से ज़्यादा है, या फिर जैसे कोई सेंटेंस है कोई लेंथी है ट्वेंटी वर्ड से भी ज़्यादा हो रहा है तो आपको वो हाईलाइट कर देगा कि सेंटेंस आपका लेंथी है, आप उसको शॉर्ट करिए। और दूसरा, अगर आप कोई कॉम्प्लिकेटेड वर्ड्स यूज़ किए या सेंटेंस थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है ऑडियंस के लिए अंडरस्टैंड करने के लिए, तो आपको वहाँ पे सजेशन मिल जाता है। तो हेमिंगवे टूल Readability को इंप्रूव करने के लिए बहुत अच्छा टूल है।
Then third Yoast SEO. अगर आप वर्डप्रेस की ब्लॉगिंग कर रहे हैं, वर्डप्रेस की Website पे ब्लॉग्स पब्लिश कर रहे हैं, तो उस टाइम योस्ट SEO को प्लगइन इंस्टॉल कर लीजिए और वहाँ पे Readability का एक सेक्शन आता है, वहाँ पे भी आपको आइडियाज़ देगा कि समझ लीजिए कि कोई सेंटेंसेज हैं वो ट्वेंटी वर्ड से ज़्यादा के हैं तो आपको वहाँ पे हाईलाइट कर देगा, वहाँ पे उसको तो आप ठीक कर सकते हैं। दूसरा, कोई जो आपके पैराग्राफ्स वगैरह हैं या फिर कोई सेक्शन है वो तीन सौ वर्ड से ज़्यादा चला जाता है तो अभी आपको हाईलाइट कर देता है कि ये जो सब हेडिंग के अंदर सेक्शन है काफ़ी लेंदी हो गया, तो आप इसको प्रॉपरली स्ट्रक्चर कर लीजिए। तो ये करके आपकी कंटेंट की जो ओवरऑल Readability है वो इंप्रूव कर सकते हैं। और पब्लिशिंग के पहले ये सब ठीक करके जो कंटेंट फाइनल ड्राफ्ट जो ऑडियंस तक जा रहा है वो एक बहुत ही शानदार कंटेंट जाएगा। अब ट्यूटोरियल करते हैं प्रैक्टिकली। एक मेरे पास ड्राफ्ट है जो किसी कंटेंट राइटर का लिखा हुआ है और उसने उस टॉपिक को कवर किया है सात सौ आठ सौ वर्ड में। उसकी Readability काफ़ी पुअर है अभी, उसको हम इम्प्रूव करेंगे कैसे यूज़ करते हैं। जैसे Article है is this the end of tourism industry और अ न्यू स्टार्ट। तो जैसे कंटेंट देखेंगे आप, बहुत ही बड़े बड़े पैराग्राफ्स हैं और हेडिंग सब हेडिंग एक भी नहीं है, इमेजेस ग्राफिक्स कुछ भी नहीं है इसके अंदर। तो हम इंप्रूव कैसे करना है इसको हम एक बार डेमो के लिए देखते हैं। पूरा हम ग्रामेटिकल मिस्टेक्स वगैरह इसकी ठीक नहीं करेंगे, हम Readability पे ज़्यादा फोकस करेंगे यहाँ पर। तो फर्स्ट तो अपन सेंटेंसेस ठीक करते हैं कि सेंटेंसेस को या फिर पैराग्राफ को शॉर्ट कैसे कर सकते हैं। जैसे सेकंड वाला काफ़ी लेंदी पैराग्राफ है, तो जैसे कि मैंने यहाँ पे इसको ब्रेक कर दिया। ब्रेक करते टाइम ध्यान रखना चाहिए कि सेंटेंस का जो फ्लो है वो नहीं टूटना चाहिए। जैसे कि मैंने ये ऊपर वाला सेंटेंस यहाँ से ब्रेक करने का था मेरा, लेकिन मैंने यहाँ से ब्रेक नहीं किया क्योंकि स्टेट्स कनेक्टेड थे। फिर इस पैराग्राफ के ऊपर आते हैं। अब ये वाला सेंटेंस जो है काफ़ी लेंदी है, होटल से लेकर इतना, मतलब एक ही अगर इसकी बात करें तो इसकी लेंथ देखेंगे अभी हम थर्टी एट वर्ड्स का एक सेंटेंस है पूरा, वो होना चाहिए अराउंड फिफ्टीन टू ट्वेंटी वर्ड्स के ज़्यादा अपने को ट्राई करना चाहिए। तो इसको कैसे अपन ठीक कर सकते हैं, ये वाला sentence, hotels and travel operators in India and even tour guide representative bodies from tourist sector you have. तो ये जो इतना बड़ा सेंटेंस था उसको मैंने शॉर्ट करके सेवनटीन वर्ड्स का बना दिया है। तो इसको मैं यहाँ पे रिमूव कर दूंगा और इस सेंटेंस को यहाँ पर यूज़ कर लूँगा। तो मीनिंग वही निकल रहा है, अगर रीड करके देखेंगे तो मीनिंग वही निकल रहा है और उसको मैंने शॉर्ट कर सकते हैं इस तरह से।
इन्होंने काफ़ी लेंथी कंटेंट लिखा है और Readability को बिल्कुल ध्यान में नहीं रखा गया इस कंटेंट के अंदर। तो ऐसी चीज़ें आपको अवॉइड करनी है। जैसे यहाँ पे डबल स्पेस था, ये चीज़ें नहीं होनी चाहिए, ग्रामेटिकल मिस्टेक्स। और बुलेट पॉइंट्स की जगह इन्होंने स्टार यूज़ किया है, इसका बिल्कुल सेंस नहीं बनता यहाँ पे स्टार यूज़ करने का। आपको बुलेट पॉइंट शो करना है तो बुलेट पॉइंट्स वाले सिंबल ही आपके होते हैं, वो आपको यूज़ करने चाहिए। जैसे इनको मैं सेलेक्ट करके बुलेट पॉइंट्स ऐड कर दूंगा। फिर आप इस पैराग्राफ पे आऊँगा तो यहाँ से मैं ब्रेक कर सकता हूँ कंटेंट को। तो पहले से सेंटेंसेस को मैंने शॉर्ट कर दिया। अब मेरे को करना है कि हेडिंग और सब हेडिंग डिसाइड करनी है। इस कंटेंट को मुझे रीड करना पड़ेगा, फिर उस हिसाब से मैं हेडिंग्स बनाऊंगा, कुछ सब हेडिंग्स बनाऊंगा और कोई बुलेट पॉइंट्स बन सकते हैं तो बनाऊंगा। और वैसे इसमें आप एक चीज़ देखेंगे कि जो गूगल डॉक है वो कुछ सजेशन दे रहा है इंप्रूवमेंट के ग्रामेटिकली, तो अपन देख सकते हैं यहाँ पे दे द लगाने का बोल रहा है तो ठीक है। जो राइट लगते हैं आपको उनको एक्सेप्ट कर लीजिए आप, ताकि ऑटोमेटिकली आप टूल का यूज़ करके कुछ अपनी ग्रामेटिकल मिस्टेक्स को अवॉइड कर पाते हैं। अब जैसे कि इसमें यहाँ पर इस पैराग्राफ को मैं यहाँ पे हेडिंग लगा सकता हूँ कि इम्पैक्ट ऑफ, जैसे मैं यहाँ पे हेडिंग लगा सकता हूँ impact of COVID nineteen on travel industry, क्योंकि नेक्स्ट पैराग्राफ में इन्होंने क्या किया, डेटा दिखाया है कि क्या क्या लॉस हुआ है, कितना इकोनॉमिक लॉस हुआ है और बाकी जो होटल्स हैं उनको कितना क्या सफरिंग हो रही है। तो इसको मैं करके यहाँ पे हेडिंग बना देता हूँ एच टू। तो यहाँ तक डेटा चल रहा है तो इधर ठीक है, ये भी अदर इम्पैक्ट्स को दिखा रहा है इस पैराग्राफ में भी। तो इन्होंने प्रॉपर स्ट्रक्चर करने के लिए बनाया नहीं है, तो इस तरह से आप कुछ करेंगे तो आप पे ब्रेक कर लेंगे। अलग अलग इम्पैक्ट को अगर दिखाना है, फॉर एग्जांपल पहले इन्होंने होटल्स का दिखाया है, फिर ट्रैवल इंडस्ट्री में दूसरी जो प्लेसेस हैं, तो आपको कंटेंट पूरा प्रॉपर रीड करना पड़ेगा उसके लिए इंप्रूव करने के लिए। जैसे मैं होटल शटडाउन्स की बात की है तो अपन यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं hotel shutdowns during COVID nineteen. इसको दिखा रहा है तो अपन यहाँ पे सजेशन एक्सेप्ट कर लेंगे, इसको एच थ्री बना देते हैं। तो एक हेडिंग यहाँ हो गई। देन यहाँ पे पॉपुलेशन और लॉस ऑफ लाइव्स की बात कर रहे हैं, तो यहाँ पे जैसे कि हमने एक बना दिया हेडिंग लॉस ऑफ लाइव्स। तो इस तरह से आपको कुछ सब हेडिंग्स और सब हेडिंग्स बनानी है और लास्ट में समझ लीजिए कि इन्होंने कंक्लूड किया है, तो यहाँ पे मैं कंक्लूजन यूज़ कर लूँगा।
अब पहले वाले Article और इसमें कुछ हेडिंग्स हो गई, सब हेडिंग्स हो गई, पैराग्राफ्स और सेंटेंसेस को शॉर्ट कर दिया है। तो इस तरह से आप कुछ चीज़ें करके Readability इंप्रूव कर सकते हैं। फिर हम बात करते हैं इमेजेस अगर यूज़ करनी है तो जैसे कि मैं चला जाता हूँ अनस्प्लैश पे। जैसे कि आपने लास्ट वीडियो अगर देखा हो तो मैंने बहुत सारी फ्री की वेबसाइट्स बताई जहाँ से आप फ्री में इमेजेस ले सकते हैं। तो वीडियो आप चेक कर लीजिए, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जैसे मैं अनस्प्लैश से कोई, तो मैं अनस्प्लैश पे कुछ ट्रैवल से रिलेटेड कुछ फ़ोटोज़ उठा लेता हूँ फ्री वाली। तो मैंने ट्रैवल पे सर्च किया तो यहाँ पे जो ट्रैवल के लिए रिजल्ट्स आ रहे हैं और रिलेवेंट लगता है मुझे, समझ लो कि ये इमेज यूज़ करना है मुझे, तो मैं इसको यहाँ से डाउनलोड फ्री कर सकता हूँ। तो ये डाउनलोड हो गई यहाँ पे। फिर मैं इसको यहाँ पे समझ लो मैं पिक कर लेता हूँ इस इमेज को। तो इमेज यहाँ पे आ गई। तो इस इमेज का बहुत ज़्यादा इंपैक्ट पड़ेगा क्योंकि बहुत ही अच्छी इमेज है और ट्रैवल के बारे में है। और इम्पैक्ट की बात करें कोविड नाइन्टीन की, समझ लीजिए अपने कोविड नाइन्टीन से रिलेटेड कोई सर्च करना है इमेज, कोविड ट्रैवल सर्च कर लेता हूँ अगर कुछ रिलेवेंट इमेज मिल जाए मुझे। तो इस तरह से मैंने इमेज यूज़ कर ली। तो ये फ्री वाली इमेज करने से यूज़ करके भी मेरी कंटेंट की Readability को इंप्रूव कर दिया मैंने। तो इस तरह से कुछ जो ये मेन टिप्स थी वो यूज़ करके आप अपने कंटेंट की Readability को बहुत अच्छे से इंप्रूव कर सकते हैं। जैसे कि आप सब हेडिंग्स हेडिंग्स यूज़ करेंगे फर्स्ट, और देन सेंटेंसेज है, पैराग्राफ्स है उनको शॉर्ट करेंगे, और बुलेट पॉइंट्स को यूज़ करेंगे, फोटोज़ यूज़ करना, यूट्यूब के वीडियोज़ एम्बेड करना। इस तरह से ये जो मेन टिप्स थी और ट्यूटोरियल में जैसे हमने देखा कि किस तरह से अपने ब्रेक कर सकते हैं सेंटेंसेस को और पैराग्राफ को शॉर्ट किया जा सकता है, हेडिंग्स को बनाया जा सकता है, और इमेजेस जो फ्री वाली है उसको यूज़ करके एक फाइनल जो ड्राफ्ट बनता है कंटेंट का आपका बहुत अच्छा बन सकता है। Thank you.